व्यक्ति सफलता प्राप्त करने के लिए पहले लक्ष साथता है फिर योजना बनाता है फिर मार्ग चुनता है और सरीव प्रयास करता है कि इस मार्ग में कम से कम बाधा है इस मार्ग में कहीं कोई चटान ना आजाए कोई गड़ा ना आजाए कोई खाई ना आजा और यही सबसे बड़ी भूल वो कर बैठता है कैसे एक सरल सपाट मार्क आपको कहा नहीं जाएगा एक सीधे सपाज स्थल यहां तो कोई भी पहुच सकता है इसमें विशीश क्या है सोची यदि आपके मार में गंठे हो खाई हो चटानी हो तो इसके प्वरे एक शिखर भी है जो आपकी प्रतीक्षा कर रहा है सफलता का वो शिखर जहां कोई स्रलता से नहीं पहुच पाता है जो विशेश इसलिए अपनी जीवन में जब भी समस्याएं आए उससे कत्राएं नहीं एक मुस्कुराहट के साथ उसका स्वागत है और साथान रहें यदि आपके मार्ग में समस्याएं ही ना आए तो इसके दो ही आरती या तो आपने लक्ष ठीक नहीं चुना है या आपके मार्ग ठीक नहीं चुना है राधेर